दादाजी, मैं आपको बचाने आ रहा हूँ, आ रहा हूँ दादाजी, मैं आ रहा हूँ बिट्टू, इस घर के अंदर मत जाना, इस घर में चुढेल रहती है, डायन, भूतनी नहीं, मैं अपने दादाजी को कुछ होने नहीं दूंगा कुछ देर पहले मैं बिट्टू यमला पगला दिवाना अरे चुपो जा बेटा सुधर्जा सुधर्जा वरना बड़ा होकर यमला पगला आवारा ही बनेगा सब कुछ मिल रहा है ना इसलिए ये सब हरकते कर रहा है बेटा परिशानी हमने अपने जमाने में देखी है ना ढंक से खाना मिलता था ना ढंक से कपड़े मिलते थे तुम्हें सब कुछ मिल रहा है इसलिए ये सब हरकते कर रहा है पिटा ऐसा ही रहा तो बड़े होकर अनपड भिखारी बनेगा बाकि तुझे कुछ करना है नहीं बिट्टू को सब मिल रहा है, इसलिए वो अनपड भिकारी बनेगा, तुझे कुछ नहीं मिला, ना कपड़े धंक से मिले, ना खाना धंक से मिला, तू बन गया कलेक्टर, इंजीनियर, डॉक्टर, अरे पिताजी, मेरा मतलब ये नहीं था, मैं तो समझा रहा था उसको, अब कुछ नहीं किया, मैंने, ऐसे ही बाल सफेद कर दिये, कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया, बेटा, ऐसे ही बुड़ा हो गया, अरे पिताजी, मेरा मतलब ये नहीं था, आप बे मतलब गुस्सा कर रहे हो, अरे चुप, सब पता है, सब पता है, बेटा, सब पता है, मैं पा बार शकल देख ले, पोते, तू भी मेरी शकल देख ले, बहू, तू भी देख ले, देख लिया, मैं जा रहा हूँ, मेरा कोई नहीं है, मैं जा रहा हूँ, मैं अब कभी वापस नहीं आऊंगा, मैं जा रहा हूँ, पिता जी, अरे पिता जी, कहां जा रहे हो, अरे पिता जी अरे मत जाओ, मत जाओ, अरे पिताजी, मत जाओ कर दिया नाराज, सशुर जी को अरे भाई साहब, अंकल जी को क्या हुआ बाहर मुझे पूछ रहे थे, ऐसी जगह बताओ, जहां से कभी कोई वापस नहीं आता है मैंने कहा, पीछे मोहले में एक भूतिया घर है, जहां चुडेल रहती है जो भी उस घर में जाता है, वो चुडेल उसको खा जाती है तो वो उस घर में चले गए है ऐसा क्या हुआ अंकल जी को, जल्दी जाओ, अंकल जी को बचा लो, वो चुडेल उनको खा जाएगी मैंने बताना था बता दिया, बाखी आपकी मड़ जी मेरे दादा जी, मैं आपको बचाने आ रहा हूँ मेरे दादा जी, अरे बिट्टू, तू उस घर में मत जाना, वहाँ चुडेल रहती है अरे बिट्टू, बिट्टू, बिट्टू के पापा, मेरे बिट्टू को और ससुर जी को बचा लो, बचा लो, बचा लो मेरे पिता जी, मैं आ रहा हूँ मेरा ससुर जी, मेरा बिट्टू दादा जी, मैं आपको बचाने आ रहा हूँ बिट्टू, इस घर के अंदर मत जाना, इस घर में चुडेल रहती है, डायन, भूत नी नहीं, मैं अपने दादा जी को कुछ होने नहीं दूँगा बिट्टू के पापा, बिट्टू और ससुर जी को बचा लो, बचा लो, हाँ हाँ, चल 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 बिट्टू के पापा, चुडेल, दादा जी, दादा जी, चल बाहर चल, अभी चुडेल सोई है, चल चल बाहर चल दादा जी, दादा जी कहां हो? बिट्टु भाग, चुडेल उठ गई, भाग भाग, चल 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 भाग, भाग कहां भागोगे? जो इस घर में एक बार आजाता है, उसका भागना मुश्किल ही नहीं, ना मुम्किन है क्योंकि मैं चुडेल उसको खा जाती हूँ, मार डालती हूँ, बिटु के पापा, मुझे डर लग रहा है, ये चुडेल हमको खा जाएगी, मुझे इतना डर लग रहा है, मैं डर की वजह से काप रही हूँ, देखो, कितना काप रही हूँ मैं, अरे चुडेल, ये बता, मेरे दादा जी कहा है, कहा है मेरे दादा जी, हाँ, दादा जी, कौन दादा जी, किसके दादा जी, मेरे दादा जी यही आये थे, इसी घर में, मेरे दादा जी कहा है, कहां है मेरे दादा जी, जो इस घर में आता है, मैं उसको खा जाती हूँ, अब मुझे क्या पता, कौन किसका दादा है, किसका नाना है, मेरे लिए तो सब मेरे भोजन है, तू मेरे दादा जी को खा गई, खा गई, मेरे दादा जी को मार दिया तूने, तूने मेरे दादा जी को मार दिया, हाँ, खा गई, बोल, क्या करेगा, अब मैं तुझे भी खा जाऊंगी, तुम सब को मार दूंगी, हाँ, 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 इधर आ, इधर आ, बिट्टू, पागल हो गया है क्या, भागने की बजाए, चुडेल को अपने पास बुला रहा है, चल चल भाग यहां से चुडेल इधरा लगता है मरने की जल्दी है यह ले आ गई तूने एक चुडेल को थपड मारा तूने एक भूतनी को थपड मारा तूने एक भूतनी को दो दो बार थपड मारा हा मारा तूने दो थपड से इतना बुरा लग रहा है तो सोच तूने मेरे दादा जी को मारा उनको खा गई तो मुझे कैसा लग रहा होगा पापा चलो घर चलो मैं किसी को जानी नहीं दूँगी मैं खा जाऊंगी चुप बिल्कुल चुप चलो चलो घर चलो मुझे दो थपड मार कर चले गए मैं चुडेल भूतनी कुछ नहीं कर पाई कितनी याद आ रही है मुझे दादा जी की मेरे ससूर जी, कितने अच्छे लग रहे थे, यहाँ पर बैठे थे सब बिट्टू की वज़ाए से हुआ अरे क्या हो गया दादा जी, बिट्टू के पापा भूत, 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 भूत अरे चुफो जा, अपने बाप को भूत कह रहा है, इसी दिन के लिए पैदा किया तुझे पिता जी, आप तो चुडेल के घर गए थे, हमने सोचा आपको चुडेल खा गई अरे चुफो जा, फाल तु बाते कर रहा है, मैं बाहर गया था, लेकिन वापस घर आ गया घर में देखा, कोई है नहीं, तो फिर मैं अराम से सो गया कहां चले गए थे तुम लोग, मेरा दादा जी, मेरा दादा जी, मैंने सोचा आप चले गए हो मैंने सोचा आपको चुडेल खा गई है मेरे दादा जी मेरे पोते मेरे दादा जी मेरे पोते मेरे दादा जी मेरे पोते